Hello everyone, welcome to ixamBee students. मेरा नाम है Kailash Tiwari, ex Union Bank of India. So अपनी आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं current agriculture for the month of November 2022। So दोस्तों, नवंबर का मंथ एग्रीकल्चर के लिए करंट एग्रीकल्चर के पर्सपेक्टिव से हम कह सकते हैं कि बहुत अच्छा था। अच्छा इसलिए था कि आपको पढ़ने के लिए कम चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा डेटा या फिर न्यूज़ याद करने के लिए नहीं है। इसकी सबसे बड़ा एक रीज़न होता है। रीज़न क्या है कि नवंबर मंथ में जनरली जो करंट अफेयर्स का सोर्स होता है वो क्या होता है, गवर्नमेंट के सोर्सेज, पीआईबी या फिर जो बाकी वेबसाइट्स होती हैं। तो जनरली क्योंकि पार्लियामेंट सेशन में नहीं था तो ऐसे कोई बहुत ज़्यादा रिलीजेस नहीं थे। अब क्योंकि दिसंबर में पार्लियामेंट सेशन में आएगा, विंटर सेशन में, तो भर भर के करंट एग्रीकल्चर की न्यूज़ रहेंगी। तो हम डिस्कस करेंगे नवंबर 2022 की करंट एग्रीकल्चर से रिलेटेड। सबसे पहले देखते हैं, हालांकि ये अक्टूबर में रिलीज हुई थी रिपोर्ट, हमने पर डिस्कस नहीं की थी, इसलिए अभी इसको क्विकली देखते हैं। India ranks global hunger index 2022 में 107 है आउट ऑफ 121 कंट्रीज। मतलब आप ये देखिए कि 121 कंट्रीज में हमें जब कंपेयर करा गया तो हम 107वें पायदान में, मतलब हमारी कंडीशन बाकी कंट्रीज की कंपैरिजन में भी अच्छी नहीं है। और अगर हम स्केल में देखेंगे, जो स्केल बनाया गया है ग्लोबल हंगर इंडेक्स को मेजर करने का, इसमें हमारी पोजीशन यहाँ पे है और हम किस कंडीशन में आते हैं, सीरियस कंडीशन में। अगर स्कोर 20 से 34.9 होता है तो वो सीरियस कंडीशन मानी जाती है हंगर के कंटेक्स्ट में। ये आप देख सकते हैं कि ये वर्ल्ड की जो कंट्रीज हैं जो इस रिपोर्ट में पार्टिसिपेट करती हैं उनकी रिपोर्ट है, उसमें हमारी ये कंडीशन है। आप देखेंगे बहुत सारी कंट्रीज हैं जो पार्टिसिपेट भी नहीं करती हैं, जैसे अमेरिका, ये वाला पार्ट, ऑस्ट्रेलिया वाला पार्ट, ये पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। हालांकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा कि ये रिपोर्ट प्रॉपर नहीं है। देन जो इंपॉर्टेंट डेज थे नवंबर मंथ में, वर्ल्ड फिशरीज डे 21 नवंबर को सेलिब्रेट किया गया to acknowledge the work of fish fishers या फिर हम कह सकते हैं फिश फार्मर्स का। Then national milk day 26 नवंबर को बर्थ एनिवर्सरी होती है डॉक्टर वर्गीस कुरियन की। Verghese Kurien father of white revolution, operation flood भी उन्हें कहा जाता है। वर्ल्ड फूड प्राइज, इसके अलावा बहुत सारे अवार्ड्स इन्हें मिले गए हैं, तो उन्हीं उनकी एनिवर्सरी पे ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। अब आपको कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ये बताना है कि डॉक्टर वर्गीस कुरियन का जो मूवमेंट था वो कैसे स्टार्ट हुआ, मतलब उस कोऑपरेटिव मूवमेंट का नाम या फिर उस कोऑपरेटिव सोसाइटी का नेम क्या था, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा और आज हम उसे किस नाम से जानते हैं। Then NFDB national fisheries development board को इंडिया एग्री बिजनेस अवार्ड 2022 में बेस्ट एग्री बिजनेस अवार्ड दिया गया फिशरीज सेक्टर के लिए। तो एक जस्ट एक इन्फॉर्मेशन है, मे भी आपकी किसी एग्जामिनेशन में फायदेमंद हो। Then IARI ने दो वेराइटीज को टेस्ट किया, ड्वार्फ वेराइटीज है काला नमक राइस की इन उत्तर प्रदेश, जो कि यील्ड जिससे कि डबल होगी, और इन वैरायटी का नाम है पूसा नरेंद्र काला नमक 1638 एंड पूसा नरेंद्र काला नमक 1652। आईआरआई ने टेस्ट किया है, पूसा इस वजह से नाम पड़ा है। नरेंद्र का क्या मतलब है ये भी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा, क्योंकि एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स को ये बात जल्दी समझ आती है।
की वैरायटी की जो नेम नॉमेनक्लेचर या फिर नेमिंग की जाती है वो किस बेसिस पे की जाती है। इसके अलावा नवंबर का मंथ खास रहा हमारे लिए क्योंकि UNF triple C United Nations Framework for Convention of Climate Change ये अब बहुत ज्यादा न्यूज में था। न्यूज में होने का क्या मत, मतलब था कि जो COP27 है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो कि मेंबर कंट्रीज हैं उनकी मीटिंग हुई थी सिक्स टू एटीन नवंबर में ये मीटिंग होनी थी, बट 18 नवंबर तक भी इसमें कोई रिजल्ट नहीं आया था, तो इसको एक्सटेंड करके ट्वेंटी नवंबर किया गया। अगेन रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा था, क्योंकि बात जो सबसे ज्यादा फोकस में थी वो यह थी कि क्लाइमेट फंड बनाया जाए एंड क्लाइमेट फंड के लिए डेवलप्ड कंट्रीज जिम्मेदार है, मतलब जिम्मेदार है मतलब उनको बनाना है और सो that की डेवलपिंग कंट्रीज को टेक्नोलॉजी और हेल्प की जा सके। तो COP27 का पहले मेन मुद्दा था जब स्टार्ट किया गया reducing emission, helping countries to prepare for ideal and climate change, securing technical support, जो मैंने आपको अभी बताया। तो ये COP27 का मेन मुद्दा था। शर्म अल शेख में ये COP27 हुआ। Then उसके अलावा अगर आप देखेंगे पंचामृत है, इसको भी हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि COP26 में इंडिया की गवर्नमेंट ने या फिर हम कह सकते हैं इंडियन गवर्नमेंट ने क्या प्रतिज्ञा ली थी। 22 में COP27 शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ है और इंडिया का जो थॉट है इसमें वो है लाइफ मूवमेंट, LIFE। आप देखेंगे लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये हमारी थीम लाइन है या फिर टैग लाइन है। Life style for environment, a pro people and a pro planet effort that seeks to shift the world from mindless and wasteful consumption to the mindful and deliberate utilization of natural resources. Again किस पे बात आती है? नेचुरल रिसोर्सेज की, क्योंकि जब भी हम सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं तो हम किसकी सस्टेनेबिलिटी की बात करते हैं, किसके कंजर्वेशन की बात करते हैं, वो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज की होती है। तो ये लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये इंडिया का पवेलियन था COP27 में। Then life movement क्या है? लाइफ मूवमेंट को स्टार्ट किया, कंसेप्ट जो लाइफ का दिया वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिया था COP26 में, जो कि ग्लासगो में हुई थी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2021 में। फिफ्थ जून को इंडिया ने इसको वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन सेलिब्रेट किया और इसको एक ग्लोबल मूवमेंट बनाया कि मेंबर कंट्रीज भी इसे ज्वाइन कर सकती हैं। और इस बार भी हमारे यूनियन मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट ने इसको काफी ज्यादा वहां पे वर्ल्ड प्लेटफॉर्म में डिस्कस किया। ये एक मास मूवमेंट है, मैंने इसको पहले भी आपके साथ डिस्कस किया था कि ये पार्टिसिपेटरी अप्रोच है कि लोग मैक्सिमम जब ज्यादा से ज्यादा जुड़ सके और इस मूवमेंट को सक्सेसफुल बनाए। लास्ट ईयर COP26 में पंचामृत की बात की गई इंडिया की तरफ से, और वो पांच पंचामृत क्या थे कि reducing carbon emission intensity by 45% by 2030। तो एक ये था कि कार्बन की इंटेंसिटी को हमको रिड्यूस करना है by 45%। Then increasing non fossil energy capacity to reach 500 gigahertz by 2030, क्योंकि अगर आप अभी देखेंगे हम फॉसिल एनर्जी को बहुत ज्यादा यूज करते हैं। सबसे अगर आप एग्जाम्पल देखेंगे, हमारी चाहे गाड़ियां चल रही हैं ऑयल से, या फिर इसके अलावा जो हमारी इंडस्ट्रीज चल रही है, हमारी इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है वो हमारी सबसे ज्यादा पूरी होती है कोल एनर्जी से। कोल को ही बंद करके इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, तो उसको, उससे हमारी डिपेंडेंस को हमको कम करना है। Increasing renewable energy component to 50% of our total energy requirement by 2030, इस, इसकी भी बात की गई। और वहां पे एक एग्जाम्पल देते हुए मोदी जी ने ये बताया था कि जितनी वर्ल्ड की पॉपुलेशन है उससे दुगने नंबर ऑफ पैसेंजर इंडिया की जो रेलवेज हैं वो एक साल में ट्रांसपोर्ट करती हैं। तो हमारा टारगेट है कि 2030 तक जो हमारा पूरा रेलवे सिस्टम है वो पूरा का पूरा किस पे आ जाए, सोलर एनर्जी पे। Reducing total projected carbon emission by 1 billion ton starting now till 2030। और हमारा जो नेट जीरो का टारगेट है वो हमने कब तक के लिए लिया है, 2070 तक। वर्ल्ड फोरम में काफी फोकस किया गया या फिर हम कह सकते हैं फोर्स भी किया गया इसे 2050 करने के लिए, बट अगेन कंडीशंस वही है कि टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, फंड्स की रिक्वायरमेंट है, और एग्जिस्टिंग कंडीशन में हम 2070 तक इसको अचीव कर सकते हैं। Then national Gopal Ratna award दिए गए और ये अवार्ड दिए गए स्पेशल डे में जो कि ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है डॉक्टर वर्गीस कुरियन साहब के बर्थ एनिवर्सरी पे। तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने ये दिए। ये तीन कैटेगरी में अवार्ड दिए जाते हैं। एक दिया जाता है बेस्ट डेयरी फार्मर जो कि रियर कर रहे हैं इंडिजीनियस कैटल या फिर बफेलो ब्रीड्स को। दूसरा दिया जाता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियन को। थर्ड दिया जाता है डेयरी कोऑपरेटिव को। तो तीन अवार्ड दिए जाते हैं, एक इंडिविजुअल फार्मर को, दूसरा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन टेक्नीशियन को और थर्ड मिल्क कोऑपरेटिव यूनियंस को। तो ये इस बार के प्राइज है, first, second and third. First prize five lakh rupees, second prize three lakh rupees, third prize two lakh rupees दिया जाता है ये तीनों कैटेगरी में। ये नेम याद करने की कोई हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, हमें बस पता होना चाहिए कि जो गोपाल रत्न अवार्ड है वो किस किस कैटेगरी में दिए जाते हैं। देन भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति का काफी ज्यादा आजकल डिस्कशन हो रहा है, क्योंकि जब से यूनियन बजट आया है आप लोगों ने देखा गवर्नमेंट ने फोकस किया जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को। Zero budget natural farming, natural farming में भी जीरो बजट कि हमको बाहर से कोई भी इनपुट परचेज ना करे, चाहे वो ऑर्गेनिक है चाहे इनऑर्गेनिक है। तो उसके लिए जो गवर्नमेंट ने स्कीम निकाली है, स्कीम पहले से ही थी हमारे पास नमसा के under, NMSA, national mission on sustainable agriculture के अंदर भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति अम्ब्रेला स्कीम ऑफ परंपरागत कृषि विकास योजना। आप ये देखेंगे ये किसका पार्ट है, नमसा का पार्ट है। भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति बीपीकेपी इसको बोला जाता है और इसके लिए गवर्नमेंट असिस्टेंस प्रोवाइड करती है for the for the initial three years twelve thousand two hundred per hectare rupees. और इसके ये कंपोनेंट्स हैं, इसको आप देख सकते हैं। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर कभी भी ये पूछा जाए कि नेचुरल फार्मिंग के लिए फिर जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के लिए कौन सी स्कीम है, तो वो भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति है, जिसमें कि हमारी इंडिजीनियस नॉलेज को हम ज्यादा फोकस करते हैं। देन पच्चीस हजार अमृत सरोवर का टारगेट, टारगेट तो फिफ्टी थाउजेंड का है, बट अभी तक टिल डेट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड अमृत सरोवर बन चुके हैं। और ये स्कीम लॉन्च की थी twenty fourth of April 2022 को, जिस दिन हम नेशनल पंचायती राज दिवस सेलिब्रेट करते हैं। और ये टारगेट किया गया था कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव अमृत सरोवर क्रिएट किए जाएंगे और नेक्स्ट ईयर यानी कि 15 अगस्त 2023 को 50,000 अमृत सरोवर हमारे कंप्लीट हो जाए। और अमृत सरोवर क्या का मतलब है, हर एक डिस्ट्रिक्ट में, रूरल स्पेसिफिकली रूरल डिस्ट्रिक्ट में 75 पॉन्ड बनाने हैं जिसको अमृत सरोवर कहा गया है। ये इसका मिशन है। इनिशियल टारगेट 50,000 का था, अभी जो साइट्स आइडेंटिफाई करी हैं ये 88,000 हो चुकी हैं। ऑनगोइंग वर्क 52,000 साइट्स पे चल रहा है। Mission Sarovar has been completed in 25,036 sites. तो आप ये देख सकते हैं कि इनिशियल टारगेट से अभी हम कितना आगे और ज्यादा बढ़ चुके हैं। इसके अलावा जो इस बार एक अच्छी चीज है वो है कि paddy procurement for central pool rises 6.8% higher at 21.45 million tons, जबकि हमने एक चीज देखा था कि जो एरिया था उसमें थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, वहीं जबकि वीट के एरिया में इस बार इंक्रीज देखा गया है। फर्टिलाइजर पे सब्सिडी की हमेशा बात की जाती है, लास्ट टाइम भी हमने इसको डिस्कस किया था, तो ये जस्ट आपके लिए एक रिवीजन है कि जो यूरिया है और डीएपी है इसमें गवर्नमेंट बहुत ज्यादा सब्सिडी देती है। अगर आप एक्चुअल प्राइस देखेंगे यूरिया का होता है सत्ताईस सौ रुपये, बट गवर्नमेंट उसमें सब्सिडी प्रोवाइड करती है और फार्मर को जो प्राइस मिलता है, मिलता है वो होता है two sixty six rupees. Similarly DAP में twenty six thousand, twenty six hundred fifty rupees की कॉस्ट आती है और जो सब्सिडाइज प्राइस है, मतलब जो फार्मर को अवेलेबल होता है वो 1350 में होता है। तो ये याद रखिएगा, इस किसी भी टाइप से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Then MSP of rabi crop, ये तो ऑलरेडी अक्टूबर में आ चुका था, बट अगेन क्योंकि ये डेटा रेलेवेंट होता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसलिए एक बार आप इसको जरूर देखें कि 6 क्रॉप अंडर एमएसपी है रबी सीजन की, टोटल 22 क्रॉप्स हैं प्लस शुगर केन एफआरपी में है। इस बार एमएसपी फिक्स किया गया जो वीट के लिए है 2125, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 110 रुपीस का इसमें इंक्रीज किया गया है। इसके अलावा फूड ग्रेन प्रोडक्शन को अगर हम देखेंगे 149.92 फर्स्ट जो एडवांस एस्टिमेट है फूड ग्रेन प्रोडक्शन का, उसके अकॉर्डिंग हमारा फूड ग्रेन प्रोडक्शन है। ये केवल खरीफ का होता है और इसके अकॉर्डिंग पैडी का प्रोडक्शन 104.99 है। इसके अलावा third advance estimate horticulture crops का जो रिलीज हुआ है उसके अकॉर्डिंग 342.33 हमारा प्रोडक्शन है। इसके अलावा डेटा पे, स्टैटिस्टिक्स पे हमने कंसेप्ट पढ़ाएंगे, सबको सिखाएंगे, वीडियोस में इन दोनों को ही डिस्कस किया है। आई होप कि अगर आप इसको और अच्छा डिस्कस करना चाहते हैं तो आप वहां से इसको देख सकते हैं। So this is all for the November current agriculture. इसके अलावा आप हमारी रेगुलर वीडियोस कंसेप्ट्स पे या फिर डिफरेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन पे आती रहती हैं, आप उनको जरूर विजिट कीजिए। ये करंट अफेयर्स आपके IBPS AFO examination, NABARD examination, NABARD development development assistant, FCI के एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो, आपको इन सारे ही एग्जाम्स के लिए mock test, previous year paper हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे, आप जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा। So this is all for today. Thank you for watching this video and have a good day ahead.